बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चौधरी तसव्वुर Asstrallian parrot में welcome दोस्तों। आज हम बात करते हैं Asstrallian parrot की फीड के बारे में। February का महीना शुरू होने वाला है और हमें अपने पैरट्स को क्या क्या फीड देनी चाहिए। अगर इससे पहले आपने मेरे चैनल चौधरी तसव्वुर Asstrallian parrot को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए। अब हम बात करते हैं पहली खुराक की, जो है एग फूड। हमें वीक में तकरीबन एक दफ़ा अपने पैरट्स को एग फ्रूट ज़रूर देना चाहिए। एग फूड बनाने का तरीका एक मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर लाऊंगा, आपके साथ शेयर करूंगा। एग फूड से आपके पैरट्स की बॉडी में प्रोटीन की कमी पूरी होगी, जिससे वो ज़्यादा एग ले करेंगे और एग्स में से बच्चे भी निकलेंगे। अब हम बात कर लेते हैं दूसरी खुराक की, जो कि है पालक। हमें पैरट्स को वीक में एक या दो दफ़ा पालक ज़रूर यूज़ करवानी चाहिए। इससे आपके पैरट्स की बॉडी में आयरन की कमी पूरी होगी और वो ज़्यादा एग ले करेंगे और उनकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी। तीसरे नंबर पर जो है बॉयल राइस। बॉयल राइस को तकरीबन वीक में एक या दो दफ़ा अपने पैरट्स को यूज़ करवाना चाहिए। इनको इस तरह यूज़ नहीं करवाना, बल्कि आपने राइस को बॉयल करते वक्त इसमें एक या दो इंच का अदरक का टुकड़ा डाल देना है, जिससे राइस की तासीर गर्म हो जाएगी और आपके पैरट्स ज़्यादा एग ले करेंगे। अब हम नंबर फोर पर बात करते हैं। आपने अपने पैरट्स को बॉयल वीट यानी कि उबली हुई गंदम यूज़ करवानी है। उबली हुई गंदम यानी कि आप एक घंटे के लिए उसको भिगो कर रख दें, इसके बाद उसको अच्छी तरह से उबाल कर अपने पैरट्स को यूज़ करवाएं। नंबर फाइव पर है स्प्राउट। आप अपने पैरट्स को वीक में एक या दो दफ़ा स्प्राउट्स ज़रूर यूज़ करवाएं, इससे आपके पैरट्स अच्छी ब्रीडिंग करेंगे। स्प्राउट बनाने की वीडियो मैं जल्दी आपके लिए लेकर आऊँगा। नंबर सिक्स पर है सॉफ्ट फूड। आप अपने पैरट्स को सॉफ्ट फूड भी यूज़ करवा सकते हैं, इससे आपके पैरट्स अच्छी ब्रीडिंग करेंगे। ये थी हमारी आज की वीडियो और हमें दीजिए इजाज़त, मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।